नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका। राहु का राशि परिवर्तन होने जा रहा है 30 अक्टूबर को। 30 अक्टूबर तक राहु महाराज मंगल देव की राशि मेष राशि में है। 30 अक्टूबर की दोपहर दो बजकर तेरह मिनट पर अपनी वक्री चाल चलते हुए, राहु हमेशा वक्री ही चलते हैं, मेष राशि से निकलकर देवगुरु बृहस्पति की राशि मीन राशि में प्रवेश करेंगे। तो जब राहु मीन राशि में आएंगे तब आपके जीवन पर इसका क्या प्रभाव पड़ेगा अगले डेढ़ साल तक, आज हम यही जानेंगे। वीडियो के अंत तक बने रहें और यह प्रेडिक्शन चंद्र राशि पर आधारित है। राहु एक धुएं के समान ग्रह है जो व्यक्ति के जीवन में भ्रम फैलाता है। राहु का नाम कूटनीति में माहिर, इसलिए राहु की कृपा हो जाए तो व्यक्ति राजनीति में खूब सफल होता है। और राहु बहुत जल्दी बदलने वाला, तेज बुद्धि वाला भी है, इसलिए व्यक्ति को भ्रमित भी कभी करता है और कभी तो एकदम से आसमान की ऊंचाइयों पर पहुंचा देता है। इसके गुण भी होते हैं, दोष भी होते हैं और इसका प्रभाव भी तत्काल मिलता है। यानी रातों रात व्यक्ति को या तो एकदम से अमीर बना देगा या फिर राहु की दशा में अक्सर स्वप्न में सर्प दिखाई देता है, क्योंकि राहु का संबंध सर्प से भी है। जीवन में झूठी उम्मीद, झूठी आशाएं, अंधविश्वास, धुंधली दृष्टि, ये भी राहु के कारण होता है। अब देखिए, राहु का प्रभाव जब मेष राशि से निकल जाएंगे तब इसका प्रभाव क्या पड़ेगा आपके ऊपर। देखिए, राहु की एक विशेषता भी है कि कुंडली में जिस भी ग्रह के साथ स्थित होता है उस ग्रह का प्रभाव राहु पर आ जाता है। यदि कुंडली में कमजोर है तो उसे उसी के अनुसार व्यवहार करता है। वैसे राहु को टेक्नोलॉजी का मास्टर कहा गया है, यानी विमान, तकनीकी स्रोत, मीडिया पर राहु का अधिकार है। और राहु को अशुभ ग्रह भी माना जाता था पहले के ज़माने में, लेकिन अब राहु को संचार का कारक माने जाने वाला लगा है, क्योंकि राहु के कुछ अनछुए जो तथ्य थे वह जीवन से कहीं गायब थे, लेकिन अब सही तरीके से सार्थक प्रभाव डाल रहा है राहु। तो हर सफलता प्रदान के पीछे करने के पीछे हर व्यक्ति के जीवन में राहु की कृपा का भी महत्व होता है और राहु को भी देखना चाहिए। तो राहु मीन राशि में 18 मई 2025 की शाम सात बजकर पैंतीस मिनट तक रहेंगे। इसके बाद कुंभ राशि में प्रवेश कर जाएंगे।
और केतु, राहु तो मीन राशि में, लेकिन जो केतु अभी वर्तमान में तुला राशि में है, लेकिन 30 अक्टूबर को जब राहु राशि परिवर्तन करेगा तो केतु भी करेंगे और साथ ही इसमें चांडाल दोष से भी मुक्ति मिल जाएगी। लेकिन जो केतु हैं वो कन्या राशि में प्रवेश करेंगे। तो मीन राशि और कन्या राशि वालों के ऊपर खास प्रभाव क्या होगा यही जानेंगे। वैसे तो देवगुरु बृहस्पति जैसे ही राहु से चंगुल से मुक्त होंगे तो वो अपना एक अलग ही प्रभाव या फिर आशीर्वाद बरसाएंगे। और दूसरी बात, राहु जब संतुष्ट अवस्था में होते हैं तो व्यक्ति को ऊंचाइयों तक ले जाते हैं। वैसे तो राहु हमेशा उल्टी चाल चलता है, जैसे कि अभी मेष राशि में है तो नियम से हर ग्रह अगली राशि में जाते हैं, लेकिन राहु पिछली राशि में जाते हैं, यानी मीन जो सबसे अंतिम राशि है यहाँ पर राहु आएंगे। तो राहु उल्टी दिशा में मेष से मीन की ओर बढ़ेगा और मीन राशि के स्वामी देवगुरु हैं।
तो कन्या राशि वालों, राहु आपके 30 अक्टूबर को सप्तम भाव में आएंगे, जो भाव होता है दाम्पत्य जीवन का और पार्टनरशिप का। तो जीवन साथी को निरंकुश बना सकता है राहु, यानी जीवन साथी के स्वभाव में कड़वापन या थोड़ा सा वो क्रोधित जैसे व्यवहार या फिर शासन करने वाली स्थिति में जैसे वो हो सकते हैं। धार्मिक चीज़ें ना मानने की बजाय वो अलग-अलग तर्क हो सकता है रखें, यानी धर्म कार्य से विमुख होंगे। अब चीज़ें चूँकि यहाँ पर बुद्धि कुंठित होगी तो आपको अपने राशि के स्वामी को ही बल देना होगा, यानी आपको बुध जो आपके राशि के स्वामी हैं उनका ही मंत्र जप करके उनको बल देना है, ताकि आपकी बुद्धि सही समय पर सही डिसीजन ले और भ्रम का शिकार ना हो। तो इस समय जो कन्या वाले हैं, अच्छी चीज़ें क्या होगी? देखिए, आपके लिए धन का मामला ठीक रहेगा, जितना मेहनत करेंगे उतना पैसा आ ही जाएगा। और पारिवारिक जीवन की बात करें तो ठीक है, हालांकि वैवाहिक सुख थोड़ा कमेगा, लेकिन पारिवारिक मामलों में चीज़ें आपके पक्ष में रहेगी, पर अपने स्वास्थ्य का ध्यान आपको बनाए रखना है। अगर आप कोई काम करते हैं तो कुछ समय के लिए योजनाओं को टाल दीजिए तो उत्तम रहेगा, क्योंकि ये समय आपके लिए बड़ा डिसीजन लेने का नहीं है। और लॉटरी, जुआ, सट्टा, इन चीज़ों से बचना होगा हर हाल में, वरना इसमें फंसते चले जाएंगे। अपने स्वास्थ्य के मामलों में खासकर सांस की समस्या या फिर नसों की समस्या परेशान कर सकती है। इन दो चीज़ों का खास ख्याल आपको रखना होगा। साथ ही इसमें देखिए, राहु आपके अभी तक आपके अष्टम भाव में गुरु राहु की युति थी, अब सप्तम भाव में आएंगे राहु, तो थोड़ा सा कुछ मामलों में देवगुरु बृहस्पति ठीक फल देंगे। अब राहु कर्म के फल के भाव को जब देखेंगे तब आपके इच्छाओं की पूर्ति भी होगी, यानी कर्म जो करेंगे, जिस कार्य के लिए आप कार्य करेंगे उसका फल आपको मिलेगा। राहु की दृष्टि थोड़ी सी चीज़ों को डिस्टर्ब करेगी और इस समय गुरु की दृष्टि जब जाएगी भाव के ऊपर तो धन की समस्त समस्या भी समाप्त हो जाएगी, यानी यहाँ पर गुरु आपकी रक्षा करते दिखेंगे, गुरु का बढ़िया फल मिलेगा। जो भी आपको नींद ना आने की समस्या अभी तक परेशान कर रहा था वो समस्या दूर होगी। राहु की दृष्टि लग्न के ऊपर है तो यहाँ पर थोड़ा सा मानसिक टेंशन हो सकता है। केतु का चंद्रमा के ऊपर गोचर थोड़ा परेशानी में डालेगा। हालांकि आपके लिए जो कन्या वाले हैं कुछ मामलों में सकारात्मक प्रभावों का अनुभव दिलाएंगे राहु, जैसे कि अप्रत्याशित, जैसा कि कहा आकस्मिक रूप से चीज़ों को करेंगे तो आकस्मिक रूप से धन भी आ सकता है। इस पीरियड में प्रभावशाली व्यक्तियों से संपर्क बनेंगे और दूसरा कोई गुड न्यूज़ भी मिलेगी, यानी संतान प्राप्ति के योग बनेंगे, जीवन में खुशियां बढ़ेंगी, नए काम के अवसर भी प्राप्त होते दिखेंगे। लेकिन अगर आप पार्टनरशिप में कोई काम करते हैं, आप व्यवसायी भाई हैं, तो सतर्क रहना है, हर जगह नज़रें बनाए रखने की आवश्यकता है। लापरवाह नहीं हो सकते, किसी के भरोसे कोई कार्य आप नहीं छोड़ सकते। तो सप्तम भाव में होने से जीवन साथी साझेदार का चूंकि ये घर है तो राहु अपने शुभ फल प्रकट नहीं कर पाएंगे। ऐसे में वैवाहिक जीवन में थोड़ा समस्या तो होगा और पार्टनरशिप में अगर नए-नए आप जाना चाहते हैं तो मत जाइए। स्वभाव में आलस्यपन आ सकता है जो कि ठीक नहीं है। तो दिन की शुरुआत योगा एक्सरसाइज से करें, आपको अच्छा फील होगा। गलत संगति के लोगों से बचें, गलत संगति वाले दोस्त आपको परेशानी में डाल सकते हैं। तो इस, इसलिए इस पीरियड में किसी भी तरह का कानूनी मुकदमा वगैरह से जितना दूर रहिएगा उतना ही आपके लिए उत्तम रहेगा। चीज़ें सुलझती हुई आपको नजर आएगी। और इस अवधि में पारिवारिक संबंध ठीक रहेंगे, ससुराल पक्ष से भी आपके रिश्ते बढ़िया होंगे। हालांकि जो लोग व्यापारी भाई हैं, व्यापार पर नज़रें बनाए रखें, खुद से चीज़ों को मैनेज करें तो धन धीरे-धीरे ही सही पर आता रहेगा। स्थिर है आर्थिक दृष्टि से, आपको टेंशन ज़्यादा नहीं लेना, लेकिन कुछ चीज़ों का ध्यान रखने की आवश्यकता है। और अप्रत्याशित धन भी आएगा, नए लोगों से संपर्क बढ़ेंगे, व्यावसायिक जीवन ठीक चलेगा, नए अवसर भी मिलेंगे। लेकिन खासकर जब आप पार्टनरशिप में काम करते हैं तब आपको बहुत संभल के करने की आवश्यकता होगी।
क्या करेंगे? ओम रांग राहवे नमः, ओम केंग केतवे नमः, या फिर आप चाहें तो ओम बुम बुधाय नमः, जो आपके राशि के स्वामी का मंत्र है, रोज जप करें कम से कम ग्यारह बार। हम आपसे विदा लेंगे। धन्यवाद।